Aslam-o-Alikum. जी तो वो तमाम दोस्त और स्टूडेंट या एस्पायरेंट जो वन पेपर एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, पीएमएस जैसे अभी अनाउंस हुआ है और उसके साथ साथ एक्साइज डिपार्टमेंट के अंदर भी स्टेनोग्राफर की सीट्स भी आई हैं, एड नंबर टू थ्री आया हुआ है और भी फर्दर जॉब्स की तैयारी कर रहे हैं और gk की वजह से परेशान है, current affairs की वजह से परेशान है। तो आज की जो हमारी वीडियो है वह टोटल सेंसस जो मरदमशुमारी Pakistan के अंदर हुई हैं, उनके अंदर Pakistan की जो आबादी कितनी थी और उसके लिहाज से Pakistan कौन सा कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल डील करता है सेंसस को, मरदमशुमारी को, क्योंकि पीपीएससी का जो पिछला टेस्ट हुआ था उसके अंदर उन्होंने पूछा हुआ था कि 1998 के अंदर Pakistan की पॉपुलेशन कितनी थी। तो इसमें इट्स का इट्स मीन कि इसका जो जवाब है वो हमें पता होना चाहिए और हमें तैयारी के अंदर ये चीज़ें पता होनी चाहिए कि Pakistan के अंदर अभी कोई ज़्यादा सेंसस नहीं हुए, ज़्यादा मरदमशुमारी नहीं हुई, सिर्फ सात ही हुई हैं। तो वो किन किन सालों में हुई हैं और कितने कितने सालों के बाद हुई हैं और उनके अंदर Pakistan कितनी आबादी थी और Pakistan का कौन सी कॉन्स्टिट्यूशन का जो आर्टिकल है वो डील करता है। तो आज हम इस वीडियो के अंदर देख लेते हैं। मेरा नाम younas वट्टू और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल। तो इसी तरह के वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और बेल आइकन को भी दबा लें ताकि अगली वीडियो आप तक टाइमली पहुंच सके। जी तो वीडियो शुरू करते हैं और हमारा लेक्चर शुरू करते हैं आज का। तो इसके अंदर जी जो हमारे पास the census organisation was establish in 1950, तो आपको पता चल जाना चाहिए कि जो सेंसस ऑर्गेनाइजेशन है वो कब बनती है जी, वो बनती है 1950 के अंदर। 1950 के अंदर सेंसस ऑर्गेनाइजेशन बनी थी। और कौन सा आर्टिकल डील करता है, वो करता है जी आर्टिकल 53 या 51 sub clause 3, article 51 sub clause 3 deal करता है। और सर ऊपर मैंने क्या लिखा हुआ है वो है जी नेशनल असेंबली की जो सीट्स एलोकेट होती हैं ना हर प्रोविंस को, वो भी किस पर डिपेंड कर रही होती हैं, वो कर रही होती है आबादी के ऊपर कि पंजाब की सीटें ज़्यादा क्यों, क्योंकि पंजाब की आबादी ज़्यादा है, बलूचिस्तान की सीटें कम क्यों हैं, क्योंकि उनकी आबादी कम है। तो जो सीटें मिलती हैं किसी भी सूबे को नेशनल असेंबली के अंदर वो मिलती हैं उनकी आबादी के ऊपर। तो आर्टिकल 51 जो है वो आबादी को भी डील करता है और आबादी का मतलब क्या है कि मरदमशुमारी पर कितने ज़्यादा लोग होंगे उतनी ज़्यादा उनकी सीटें होंगी। तो इसलिए वो कहता है the seats in the National Assembly are allocated to each province, FATA and federal territory on the basis of of the population in accordance with the last preceding census officially published under Article 53, 51, Article 51 sub clause 3 of the Constitution. वो क्या, अब फाटा का इंतजाम तो हो चुका है केपी के अंदर, वो कहता है कि जितनी सीटें किसी सूबे को मिलनी है नेशनल असेंबली के अंदर वो डिपेंड करती हैं कि जो पिछला सेंसस हुआ है, जो पिछली मरदमशुमारी है उसके अंदर आबादी कितनी है किसी सूबे की, उस लिहाज से उस सूबे को उतनी सीटें मिलेंगी। और उसके साथ ये देखें census officially publish under article 51 sub clause 3 of the constitution, कि सेंसस जो है वो आर्टिकल 51 के तहत, आर्टिकल इकवंजा के तहत जो मरदम शुमारी जो सेंसस है वो ऑफिशियली पब्लिश की जाती है। कहता है further distribution of funds between the federation and the provinces are made through National Finance Commission NFC award भी इसे कहते हैं। तो वो किसके अंडर होती है? वो होती है 160 आर्टिकल आर्टिकल 160 सब क्लॉज टू के तहत। अब आपको पता होना चाहिए कि सेंसस ऑर्गेनाइजेशन कब बना था? वो बना था जी 1950 के अंदर। और उसके साथ साथ जी आर्टिकल कौन सा डील करता है सेंसस को वो करता है 51 सब क्लॉज थ्री। और जो फंड्स मिलते हैं किसी भी सूबों को एनएफसी अवार्ड इसे कहते हैं, बड़ा फ़ेमस एमसीक्यूज है। वो कौन सा आर्टिकल है? वो है आर्टिकल जी 160। अब हम देख लेते हैं ये आबादी कितनी थी। तो अब तक Pakistan के अंदर टोटल सात सेंसस हो चुके हैं, सात मरदमशुमारी हो चुकी हैं। अब सबसे पहली कब देखिए ऑर्गेनाइजेशन जो बनी है, जो स्टैब्लिश हुई ऑर्गेनाइजेशन वो 1950 के अंदर हुई है, क्योंकि ऑर्गेनाइजेशन पहले बनेगी तो ही सेंसस करवाएगी ना, एक इदारा बनेगा जो सेंसस करवाएगा, तो बना था 1950 के अंदर। तो पहली मरदमशुमारी कब होती? फिर 1951 के अंदर हुई जी पहली मरदमशुमारी। उसके अंदर जो Pakistan की टोटल पॉपुलेशन थी वो थी 75.7 मिलियन। अब उसके अंदर जो वेस्ट Pakistan था, जो आज का मौजूदा Pakistan है, उसे हम कहते थे तब वेस्ट Pakistan था, क्योंकि तब Pakistan बांग्लादेश और Pakistan इकट्ठे थे, तो जो बांग्लादेश है उसे ईस्ट Pakistan कहते हैं और जो हमारा आज का Pakistan है उसे हम वेस्ट Pakistan कहते हैं। तो वेस्ट Pakistan की जो आबादी थी वो थी 33.7 मिलियन और वेस्ट जो ईस्ट Pakistan था बांग्लादेश उसकी आबादी थी 42 मिलियन। तो आपको ये भी याद होना चाहिए, क्योंकि दो मरदमशुमारी हमारी इकट्ठी हुई तो आपको इनका आइडिया होना चाहिए इस हवाले से भी। और इसके साथ साथ जो हमारी दूसरी मरदमशुमारी है वो होती है 1961 के अंदर। वो कब होती है? वो होती है 1961 के अंदर। और उसके अंदर Pakistan की जो टोटल पॉपुलेशन थी वो थी 93 मिलियन, 93 मिलियन जो दूसरी पॉपुलेशन थी हमारी दूसरी मरदमशुमारी के अंदर। और इसके अंदर जो वेस्ट Pakistan था, जो आज का Pakistan है जी, उसकी जो आबादी थी वो थी 42.9 मिलियन और जो ईस्ट Pakistan जो बांग्लादेश आज का उसकी आबादी थी 50 मिलियन। तो आप इसको ऐसे भी याद कर सकते हैं, ईस्ट Pakistan की अगले मरदमशुमारी में आके वेस्ट Pakistan की पॉपुलेशन होगी फोर्टी फोर्टी टू से, ये पहले 42 ये थी, अब 42 ये होगी। और उसके बाद ये जो थर्ड पॉपुले जो थर्ड सेंसस हमारी हुई थी वो एक्चुअल होनी तो कब थी, और जो अब देखें ना जो ऑर्गेनाइजेशन बनी थी उसने ये तय किया था कि हर 10 साल के बाद मरदमशुमारी हुआ करेगी। जैसे कि पहले 1951 की हुई, उसके बाद 10 साल के बाद एग्जैक्ट कौन सी होती है 1960, 1961 वाली। अब उसके बाद होनी कब थी? 1971 में होनी थी, लेकिन तब चल रही थी वार। तब क्या चल रही थी? पाकि, जो Pakistan की जो बांग्लादेश के हवाले से इंडिया के साथ वार चल रही थी, इस वजह से वो पोस्टपोन होगी। और 1972 के अंदर 11 साल के बाद, 10 साल के बजाय 11 साल के बाद हमारा सेंसस हुई, मरदमशुमारी हुई, उसके अंदर 65.3 मिलियन हमारी टोटल पॉपुलेशन थी। अब आप सोचेंगे क्योंकि कम क्यों की, पहले तो 93 टोटल थी, पहले 93 टोटल थी, उसमें ईस्ट Pakistan भी शामिल था, अब सिर्फ और सिर्फ वेस्ट Pakistan है, अब ईस्ट Pakistan शामिल नहीं है इसके अंदर।
और जी इसके बाद जी जो फोर्थ और ये हुआ था 11 साल के बाद, 1961 के बाद 1972 के अंदर हुई, 11 साल के बाद। चौथी पॉपुलेशन जो सेंसस था हमारा वो हुआ जी 1981 के अंदर। अब देखें ना, ये 10 साल के बाद होता तो 1971 में होता और फिर होता 81 में, तो ये उसके वार की वजह से पोस्टपोन हो गया एक साल के लिए। और उसके बाद जी अगला जो हुआ वो टाइमली हिसाब से हुआ 1981 के अंदर, 9 साल के बाद हुआ और हमारी जो पॉपुलेशन थी वो थी 84.3 मिलियन, ये हुई। उसके बाद अगली होनी तो चाहिए थी नाइनटीन एट, 1991 में, 1991 में होनी चाहिए थी, लेकिन क्या हुआ कि वो लेट होगी क्योंकि मार्शल लॉ लग चुका था और भी फर्दर जो एक कंडीशंस थी, मसाइल थे, तो उस वजह से जी पॉपुलेशन जो सेंसस था वो ना हो सका, क्योंकि हुकूमतें दो दो तीन तीन साल के लिए बनती थी। बेनज़ीर की, बेनज़ीर साहबा की बनी, नवाज शरीफ की बनी, फिर बेनज़ीर साहबा की बनी, फिर नवाज शरीफ की बनी, तो इसीलिए वो हुकूमतें बन रही थी, टूट रही थी, तो वो एक्चुअल में कोई हुकूमत स्टेबल आई नहीं और उस वजह से कोई एक्चुअल में सेंसस हो नहीं पाया। तो 19 उसके बाद ये 1981 के बाद जो पांचवा सेंसस है वो 1998 के अंदर हुआ, 1998 के अंदर। और ये कितने सालों बाद हुआ? ये हुआ 17 साल के बाद। और इसके अंदर Pakistan की जो पॉपुलेशन थी वो थी 132.4 मिलियन, एक सौ बत्तीस इशारिया चार मिलियन। और ये एमसीक्यू आया हुआ था और उसके अंदर जी ऑप्शन भी थे 192 मिलियन, 175 मिलियन और 132 मिलियन। तो ये सही आंसर था 132.4 मिलियन। उसके बाद जो छठा जो हमारे पास हुआ सेंसस वो हुआ दो सौ, दो हज़ार सत्रह में, बीस सौ सत्रह में, दो हज़ार सत्रह कह लें। तो इसके अंदर जो हमारी पॉपुलेशन थी वो थी दो सौ सात इशारिया सात मिलियन और ये जी 19 साल के बाद हुआ। होना कब चाहिए था? हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर लिखा है कि हर 10 साल बाद होगा, लेकिन ये नहीं हो पाता ड्यू टू सम रीजंस। तो जी ये 19 साल, पहला 17 साल के बाद फिर 19 साल के बाद हुआ 2017 में, और तब Pakistan की पॉपुलेशन थी दो सौ सात इशारिया सात मिलियन। उसके बाद ये सातवां जो होता है सेंसस वो कब होता है? वो होता है जी सन 2023 के अंदर, और ये 6 साल के बाद होता है। और ये Pakistan की हिस्ट्री का पहला डिजिटल सेंसस भी है। Pakistan की हिस्ट्री का पहला डिजिटल सेंसस अगर एमसीक्यू आ जाता है तो वो सन 2023 का सेंसस है, दो सन 2023 की मरदमशुमारी है। तो इसके अंदर Pakistan की पॉपुलेशन है दो सौ इकतालीस इशारिया पाँच मिलियन, दो सौ इकतालीस इशारिया पाँच मिलियन। तो आपने इस तरह से इसको आसानी से याद कर लेना है, एक नंबर बना लेना, एक ऑर्डर बना लेना है। तो आपने ये टोटल पॉपुलेशन भी इस तरतीब से याद रखनी है और ये वेस्ट Pakistan और ईस्ट Pakistan की पॉपुलेशन भी याद रखनी है, क्योंकि ये सिर्फ दो सेंसस के अंदर ही थे। उसके बाद 1971 के अंदर 16 दिसंबर को बांग्लादेश बन गया, उसके बाद ये हमारा सिर्फ वेस्ट Pakistan की पॉपुलेशन काउंट होती है, तो आपने इसको भी याद रखना है। तो जी आपने आई होप कि आपको ये सारी चीज़ें समझ आ गई होंगी। इसी तरह की हम मज़ीद वीडियो बनाते रहेंगे इंशाल्लाह आपके लिए, और ऐसी चीज़ें जिनके ऊपर कोई ज़्यादा टॉपिक्स के ऊपर, ऐसे टॉपिक जिनको लोग छोड़ देते हैं गैर ज़रूरी समझ कर, हालांकि वो गैर ज़रूरी नहीं होते। जैसे कि एक एमसीक्यू आया होता 1998 के अंदर जी Pakistan की पॉपुलेशन कितनी थी, तो जिनके गलत हो गया तो वो तो गलत हो गया ना।
तो ये कितनी छोटी सी वीडियो है, दस मिनट की भी होगी, तो आपको जी इसके अंदर आपकी एक चीज़ क्लियर होगी और आपको इस चीज़ें कॉन्फिडेंस देती हैं। अब एमसीक्यूज आपके कितने क्लियर हो गई ये Pakistan की ऑर्गेनाइजेशन कब बनी सेंसस की, पहला पहला सेंसस कब हुआ, फिर वो पूछ सकता है ये दूसरा कब हुआ, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, सातवां, और वो ये पूछ ले Pakistan के टोटल कितने सेंसस हुए, तो आपको फिर बताना चाहिए कि सात हुए हैं। फिर वो पूछ सकता है कि Pakistan के जो Pakistan और बांग्लादेश के इकट्ठे कितने सेंसस हुए, तो वो दो हुए, और कितने सालों के बाद होते रहे, तो आपको ये भी पता होना चाहिए। तो आपको इस तरह सीक्वेंस एंड सीरीज वाली चीज़ें जब पता होगी, एक हिस्ट्री जब कनेक्ट होगी, तो आपको चीज़ें भूलेंगी नहीं। आई होप कि आपको समझ आ गई होगी। इसी तरह की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी दबा दें। Stay tune.